अपने लिए तो सब जीते हैं, दूसरों के लिए जीना ही असली मायने में जिंदगी जीना है। और माय एफएम आपके लिए लेकर आया इसी बात को ध्यान में रखते हुए दिल वाला दिसंबर, जहां हम आपको शहर के ऐसे बड़े दिल वाले लोगों से मिला रहे हैं जिनके जीवन का मुख्य उद्देश्य दूसरों के चेहरे पर मुस्कान लाना है।
कुछ ऐसे ही दिल वालों की 24 कैरेट सच्ची कहानियाँ दिल वाला दिसंबर में, दिल वाला दिसंबर में।
सो दिल वाला दिसंबर में आज बहुत ही खास मेहमान हमारे साथ जुड़ चुके हैं। हमारे साथ हैं हेमंत निगम जी, जो कि टॉय फॉर टॉट्स क्लब के माध्यम से गरीब बच्चों को खिलौने बांटते हैं और उनकी शिक्षा के लिए काम करते हैं। Thank you so much sir, इतना कीमती समय आपने हमारे लिसनर्स के लिए निकाला। सबसे पहले आपके बारे में जानना चाहेंगे और आपके क्लब के बारे में भी।
मेरा नाम हेमंत निगम है, मैं एक IT professional हूँ और व्यापार करता हूँ। जो मुझे संस्था है मेरी टॉयज़ फॉर टॉट्स करके नाम है उसका, मेरी संस्था का नाम है, जो कि मुझे राजानंदन संस्थान से मिला है और मैं उसके लिए काम करता हूँ। बच्चों को खिलौने देने का काम मैं करता हूँ और अभी तक लगभग दस हज़ार से ऊपर खिलौने मैं बच्चों को बांट सकता हूँ, बांट चुका हूँ। इस ये जो मुझे प्रेरणा मिली है वो राजानंद संस्थान से मिली थी। मुख्यमंत्री का आह्वान था कि एक गरीब बच्चा जिसने कभी खिलौना नहीं देखा हो, उस बच्चे को खिलौना देना है जो बिल्कुल गरीब है, गंदा है, घूम रहा है, जिसने अपने बचपन आनंद नहीं लिया है, उसको लेके मेरे मन में एक भावना आई थी। उनका एक आह्वान था, उस लेके हमने ये शुरुआत की और खिलौने बांटने हमने बच्चों को लगभग दस हज़ार रुपये खिलौने बांटे हैं।
ऑलराइट, तो सुना दोस्तों आपने कि गरीब बच्चों के चेहरे पे मुस्कान लाना, उनको खुशी देना टॉय फॉर टॉट्स क्लब का मेन उद्देश्य है। अगर आप जिंदगी में परमानेंट खुशी चाहते हैं तो दूसरों के लिए कुछ करके देखिए।
फिलहाल टाइम है।
कुछ ऐसे ही दिल वालों की 24 कैरेट सच्ची कहानियाँ दिल वाला दिसंबर में, दिल वाला दिसंबर में।
94.3 माय एफएम पर आप हैं आरजे स्वप्निल के साथ मॉर्निंग शो सलाम ग्वालियर पर। माय एफएम इस दिसंबर को कहता है दिल वाला दिसंबर, क्योंकि हमारे शहर में कई ऐसे बड़े दिल वाले लोग हैं जो दूसरों के लिए काम करते हैं, बेसहारा लोगों के लिए काम करते हैं और उनकी जिंदगी का एम ही यही है कि वो दूसरों के काम आ सकें। और आज हमारे साथ ऐसे ही बड़े दिल वाले हेमंत निगम जी हैं जो टॉय फॉर टॉट्स क्लब के माध्यम से गरीब बच्चों तक खिलौने पहुंचाते हैं, शिक्षा पहुंचाते हैं, उन्हें आगे बढ़ने का रास्ता बताते हैं। सर, अब हम आपसे जानना चाहेंगे कि इस काम की शुरुआत कैसे हुई। लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में भी आपका नाम दर्ज है, इस बारे में भी बताएं, साथ में फ्यूचर प्लान्स के बारे में भी हमारे लिसनर्स को बताएं।
हम लोग ने इस तरह से बच्चों को जब खिलौने बांटने की जब हमने काम शुरू किया तो हम गांव-गांव बच्चों को खिलौने बांटने जाते थे। हमने कभी नहीं सोचा था कि ये रिकॉर्ड बन जाएगा लिम्का बुक ऑफ, बट हमारे अंदर ये भावना थी, वो ये थी कि ये कोई भी बच्चा, गरीब बच्चा जो है वो आनंद से वंचित ना रहे। तो उस सोच को देखते हुए हमने ये खिलौने बांटने का सिलसिला गाँव गरीब बच्चों के लिए शुरू किया और ग्वालियर शहर से हम दूर बांटने जाते थे खिलौने बच्चों को, जो आदिवासी बच्चे हैं, जो गरीब हैं, जो वंचित हैं, जो आनंद से दूर हैं, उन बच्चों को हमने खिलौना बांटना शुरू किया। और ये खिलौने बांटते बांटते एक लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड बना। तो इसमें मैं धन्यवाद दूंगा कि जो हमारे नोडल अधिकारी थे शिवराज वर्मा जी, उनसे हमको इससे काफ़ी प्रेरणा मिली। घर में भी मेरे जो बैकग्राउंड है वो एक स्वतंत्रता सेनानी मेरे दादाजी थे, उनसे भी मुझे हमेशा ये प्रेरणा मिलती थी कि कुछ भी करिए समाज के लिए ज़रूर अपना योगदान दीजिए। हम बिजनेस करते हैं, हम व्यापार करते हैं, लेकिन समाज के लिए अपना योगदान देना भूल जाते हैं। तो जब मैं छोटा था, सेवन्थ स्टैंडर्ड में था, तो उन्होंने मुझे ये प्रेरणा उनसे ही मिली मुझे, और नोडल अधिकारी शिवराज वर्मा ने मुझे काफ़ी मोटिवेट किया। इस तरह से हमारा मुहिम शुरू हुआ और मैंने ये लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड गांव गरीब बच्चों को बांटने में बनाया, क्योंकि सबसे पहले जरूरी है उस आनंद, जो बचपन जो है आनंद गरीब बच्चों को नहीं मिलता। एक अमीर बच्चा, एक मिडिल क्लास के बच्चे को जो आनंद तो मिल जाता है, लेकिन गांव गरीब का जो बच्चा है उसको आनंद नहीं मिलता। उसको आनंद से वंचित नहीं रहना है, उसको आनंद मिले, वो खिलौना खेले, एंजॉय करे, फिर आगे बढ़े। इस तरह से हमने इसकी मुहिम की शुरुआत की। उसके बाद मेरा जो दूसरा प्रोजेक्ट था, मैं एक बार प्रोग्राम करने के लिए सेंट्रल ग्वालियर सेंट्रल जेल गया। वहाँ पर मैंने देखा कि जो महिला वार्ड में बच्चे रहते हैं, दोष तो माँ का होता है, लेकिन बच्चा क्यों उस उस जो है उसको भुगते, उस उसका दोष माँ का है। तो हमें लगा कि बच्चा जो पेड़ के नीचे पड़ रहा था, तो हमने उनके लिए वहाँ काम करना शुरू किया। हमने वहाँ बाल शिक्षा केंद्र की स्थापना करवाई, उनके लिए क्लासरूम बनवाया, अंदर उनके लिए खेलने के लिए जगह बनवाई कि वो इंडोर गेम खेल सकें। अभी हमारा जो प्लान है वहाँ पर राइड्स लगवाने का भी प्लान है कि हम वहाँ पर बच्चों के लिए झूले भी लगवाएं। इस तरह से हमने बाल शिक्षा केंद्र की स्थापना वहाँ आज से दो साल पहले की है। तीसरा हमारा जो प्रोजेक्ट था वो आंगनवाड़ी के लिए था। हमें दो आंगनवाड़ियाँ चुननी थी, एक ग्रामीण में और एक शहरी में, जहाँ पर बच्चे खूब आते हैं लेकिन उनके लिए खेलने के लिए प्रॉपर व्यवस्था नहीं होती है। तो हमने एक ग्रामीण आंगनवाड़ी का जो हमारा है वो अपकमिंग प्रोजेक्ट है, लेकिन शहरी आंगनवाड़ी में एक साल पहले, दो साल पहले लगभग बनवा चुका हूँ। वहाँ पर हमने बच्चों के लिए पूरा एसी एनवायरनमेंट दिया है, जिससे बच्चे आए, खेलें। वहाँ उनके लिए पेंटिंग प्रॉपर कराई है, उनको आकाश मंडल पूरा उस पर बनवाया है, खिलौने भी हैं वहाँ पर उनके लिए, सभी व्यवस्था वहाँ पर कराई कि बच्चा आए, अपना बचपन एंजॉय कर से आनंद ले सके। जो अगला प्रोजेक्ट है वो ग्रामीण के लिए हमारा प्रोजेक्ट है। इस तरह से हम बच्चों के लिए काम कर रहे हैं और आनंद ले रहे हैं बच्चे।
ऑलराइट, तो सुना दोस्तों आपने कि टॉय फॉर टॉट्स क्लब केवल खिलौने बांटने तक सीमित नहीं है, आंगनवाड़ी में भी बच्चों को सुविधाएं मुहैया कराता है। साथ ही गांव के बच्चों को जिनके पास सुविधाएं नहीं है पढ़ाई के लिए, खिलौने नहीं है अपने बचपन को एंजॉय करने के लिए, वहां भी टॉय फॉर टॉट्स क्लब पहुंचता है और उनके चेहरे पर मुस्कान बिखेर देता है। Thank you so much sir, आपने इतना कीमती समय हमारे लिसनर्स के लिए निकाला। आप ऐसे ही काम करते रहें और बच्चों के चेहरे पर मुस्कान लाते रहें। फिलहाल टाइम है म्यूजिकल ब्रेक का। ब्रेक के बाद पब्लिक चॉइस म्यूजिक अवार्ड्स के आज के नॉमिनेशंस के बारे में हम जानेंगे। बने रहिएगा माई एफएम पर जियो दिल से।